Environmental Sociology topic 220, the possible effects of water diversion schemes. Water diversion schemes के पॉसिबल इफेक्ट्स क्या हो सकते हैं? A water diversion is the removal or transfer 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 of water from one watershed to another watershed. पानी को एक जगह से दूसरी जगह ले जाने को वाटर डाइवर्जन कहते हैं। हम अपने वाटर सिस्टम को देखें, जो हमारा सरफेस वाटर सिस्टम है, तो हमारे वाटर सिस्टम में इसे इंडस रिवर बेसिन कहा जाता है। यहाँ इंडस है, दरिया सिंध है और उसके मुआवन दरिया हैं, रावी है, चनाब है, झेलम है, सतलुज है और ब्यास है। केपीके की तरफ अफगानिस्तान से काबुल रिवर भी आता है इंडस वाटर सिस्टम में। So Indus water system is the best example of the water diversion, जहां पे वाटर ट्रांसफर होता है एक वाटर शेड से दूसरे वाटर शेड की तरफ। फॉर एग्जाम्पल, हमने जब इंडस वाटर ट्रीटी किया इंडिया के साथ, सिंध तास मुआहदा किया, उसकी वजह से पाकिस्तान का हक इंडस वाटर सिस्टम के तीन दरियाओं पे है, जो सिंध है, चनाब है और झेलम है। तीन दरियाओं पे हिंदुस्तान का हक है, जो रावी है, ब्यास है और सतलुज है। अब रावी और ब्यास क्योंकि पाकिस्तान के बहुत बड़े एरिया में वो बहते हैं, बट वो ड्राई हैं क्योंकि पानी उसका मैक्सिमम इंडिया यूज कर सकता है। जो अरेंजमेंट किया गया, जो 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 ईस्टर्न दरिया हैं जिनमें पानी की कमी है, तो वेस्टर्न जो रिवर्स हैं उनमें से पानी निकाल के इनमें डाला गया। जैसे अगर हम देखें तो झेलम से नहरें निकलती हैं जो कादराबाद से थोड़ी पहले आके चनाब में गिरती हैं। वहां से चनाब से नहर निकलती है जिसे क्यूबी लिंक कहते हैं, कादराबाद बल्लोकी लिंक कनाल है, जो पूरा रीजन है हाफिजाबाद का, शेखुपुरा का, वहां से क्रॉस करती है आगे ननकाना साहब और बल्लोकी के मुकाम पे जाके वो रावी में गिरती है। फिर वहां रावी से एक नहर निकलती है, बहुत बड़ी नहर, जो बल्लोकी से जाके सुलेमानकी के मुकाम पे जाके सतलुज में गिरती है। इसी तरह आगे ब्यास में पानी जाता है और लेटर ऑन हम अपने डेजर्ट जो चोलिस्तान का रीजन है बहावलपुर की तरफ, वहां तक इस पानी को लेके जाते हैं। तो एक सिस्टम से दूसरे सिस्टम में जब पानी को लेके जाना होता है उसको कहते हैं water diversion. That is sometime all the time on the maximum cases this is a man made arrangement, this is the river engineering, river river engineering and river management actually.
The term consumptive use is used to define diversion and exports because the water is being consumed without, without then returning to its course. Water use तो किया जाता है लेकिन अपने ओरिजिनल सोर्स की तरफ रिटर्न नहीं ये होता, तो ये इसलिए Water Diversion की टर्म जो है वो यूज की जाती है, क्योंकि जब किसी एक रिवर सिस्टम से पानी निकाल लिया जाता है तो इसका मतलब है वो उसमें वापस तो नहीं जा रहा है, आगे ही कहीं जाके यूज होता। Water is diverted using in streams barrier such as dams. Dams की मदद से वाटर को डाइवर्ट किया जाता है। फॉर एग्जांपल तरबेला डैम है, वहां से नहरें निकलती हैं जो आगे बहुत बड़े एरिया को जाके इरिगेशन पर्पसेस के लिए पानी तरबेला डैम का यूज होता है। सेम मंगला, मंगला में पानी को, तरबेला में पानी को स्टोर किया जाता है और उस सीजन में नहरों में फिर पानी अवेलेबल किया जाता है, मुहैया किया जाता है जब जिन सीजन में ओवरऑल नेचुरल फ्लो नहीं होता रिवर्स में। कैनाल्स हैं, पाइप्स हैं that are used to construction process. Pipes हैं, अगर हम बलोचिस्तान में देखें तो करेज होते हैं, पाइप से पानी एक जगह पे दूसरी जगह, एक वाटर चैनल से, लेक से दूसरी जगह ट्रांसपोर्ट किया जाता है और यूज किया जाता है for the purpose of irrigation. Diverting water can permanently impact on water quality. Diverting water जो है वाटर क्वालिटी पे परमानेंट इफेक्ट करता है and requires a resource consent. Resource consent require है। फॉर एग्जांपल अगर एक जगह से दूसरी जगह आप वाटर ट्रांसफॉर्म करते हैं, जहां से ट्रांसफॉर्म करना है थ्रू अ कनाल और समथिंग, हो सकता है कि वहां की जो ओवरऑल इकोलॉजी है उसमें वो प्रॉब्लम पैदा कर दे। जैसे क्यूबी लिंक अगर देखें, जो नहर कादराबाद और बल्लोकी को मिला रही है चनाब और रावी को, उसमें एक इलाके में जाके एक पुरानी नहर है, तो वो फिर अल्टीमेटली ख़त्म की गई, क्योंकि वहां पे जब वाटर का फ्लो आया तो वहां पे सारी जो ज़मीन है वो उसमें सैलिनिटी आना शुरू होगी, वो ज़मीन बंजर होना शुरू होगी। तो गवर्नमेंट ने फिर अगेन प्लान चेंज किया और उस कैनाल का रूट चेंज किया कि जो नेचुरल जो वहां पे लैंड्स हैं, जो सॉइल है उसको डैमेज नहीं हो। वहां पे वाटर क्वालिटी समटाइम कंप्रोमाइज होती है, समटाइम सॉइल क्वालिटी कंप्रोमाइज होती है। So it is very important to take the consent. वहां पे उसको साइंटिफिकली चेक करना कि अगर यहाँ से वाटर का फ्लो, इस लेवल का फ्लो अगर होगा तो उससे किस लेवल का डैमेज है, डैमेज होगा भी या नहीं होगा, उसके पॉजिटिव इम्पैक्ट्स होंगे या नेगेटिव इफेक्ट्स होंगे सॉइल फर्टिलिटी पे और ओवरऑल वहां के इकोसिस्टम पे।